नमस्कार इंडिया टॉप न्यूज में आपका स्वागत है भाजपा के पदाधिकारियों ने बताया कि भाजपा की लहर चल रहा है उत्तर प्रदेश जन्पत बलिया में लोगसभा 72 बलिया में दुभर ग्लोग पर आयोजित कारिक्रम के दौरान रानू चौबे सियाराम यादप भूपेश सिंध आदी भाजपा नेताओं ने बताया कि भाजपा की चल रही लह है स्वर्गिय चंद्रशेक हरसिन के पुत्र नीरच शेक हरसिन को भाजपा प्रत्याशी है पूरी दमदारी के साथ में करता है सब खुद नीरस सेखर बंग के खुद चुनाव लड़ रहे हैं मतलब को नहीं लड़े हूं कि कारता चुनाव जी जी बिल्खुद मैं डाक्टर भुपेश कुमार सिंग रान परतिमीदी बेलारी क्या चुनावी मुद्धा जो है मुझे तो कल का रैली देख करके लगा है ऐसा मैं कल स्वय मुहाव पस्तिता सारे कारक्रम में सुरू से लेकर करके अंतर जो जनता की भीड थी मुझे देख करके ऐसा कहीं नहीं लग रहा है कि कहीं कोई लड़ाई भी दिख रहे हैं यहों अम्मन का गुबार है और अपने अपने मन की सांती तभी मिलेगी जब चार तारीक अकाउंटिंग हो जाएगा बीच में मुझे तुस लड़ाई नहीं देखता है बस चार तारीक तर लोह हो अपने अपने लोगों के लिए सलतवाला रखे लड़ाई पहले ही जीती जाती है अब मुझे तो ठाकुर ब्राम है और पन्डीय घड़ेव यहां है पूरव प्रमुक जी आमारे बाबा मुझे विरादरी में भेय हर विरादरी में भी है एक देखे राजीनित हमेसा तोड़ करके चल रही आज कल आपनों का जो मीडिया भी दिखा रहा है वहीं दिखा रहा है कि इतना परसेंट ठाकूर इतना परसेंट ब्राम इतना परसेंट यादो तो इसी बेश पे आपनों चुनाव का जो संक्रण हो रहा है लेकिन धरातल पैसा है नहीं धरातल हमें सब चुनाव विकास पे हुआ है और आजे भी होता रहे जाए मेरा नाम आयूश चतुरुवेदी और प्रानु चोब है मैं बाहुबली कंस्ट्रक्शन का ओनर हो और हमार बलाकों से प्रधान मानेनीय प्रधान गड़ और हमारे परमुख जी के प्रतिनिदी हनुमान गड़ भूभी आये हुआ है हमारे सियराम मामा है यह भुपेश बैलाहरी के प्रधान है और तमाम लोग जगा-जगा से आये हुए है बहुत हरसाई तो उलासित है सभी लोग जो है उदेश यही है क्यों को की थेरियों के आयो के बारे में बढ़ाना कि जो हमने 5 साल में बिजेद ने काम किया है पहले तो जन्ता को विच को बताया जांए और जो जन्यूप जो चीज नहीं पहुँच पाई है ।ो हम उस प् Libri दुबाहन बलाक के अंतर्दा यह कारीन कारीकर्म नुक्र सभ़ा हुल मीक अवालानी बल्लक के लोग अन्मानन बलक को से आए होग कुछ लगई भिलहरी से आए हुआ है कुछ लोग रसरा से भी आए हुआ है हर पर हमारे परचित हमारे रिस्तदार हमारे श्टमित्र और जो लोग एक का रहा है कि जो है यह ठाकूर बनाम ब्रामण जो यह चुना हो गया है आप लोगों के माध्यम से मैं यह काना चाहता हूं कि जो भी बुद्धिवी जिवी ब्रामण है और जो भी पढ़ा लिखा सब लोग आए हुए हैं याक दिल खोल करके और इसकारी करम को सफल बनाने के लिए और आप लोग भी आया है और मैं युवेजन करना चाहूंगा कि आप लोग आया है तो भोजन करके और जल्पान करके ही जाए ठीक है स्रीयारा मयादू मेरा नाम है अब हजपा का भी एक सब्सक्राइब करता है और रानु चोबे हम लोगों के दिल में बसते हैं इसलिए कि इतना यह नौजवान पुर्यावान ब्यक्ति हैं कि अपने यहां कारिकरम यह रखे हैं जिसमें हमारे नौजवानों के धड़कर कि अधिकारी और भुपेश जी भी पर्मो सिंग जी भी भोला पाने जी हमारे नौजवान साखी है तमाम लोग आये चुनाव तो धीरे-धीरे अपने चरम सिंभा पच्छा रहा है इंडिया की लड़ाई है तो भाहिव हम लोग के प्रत्यासी और भारत के पूरू पर्धानमंतिरी आधरनी स्रगी चन सेखर जी के लड़के अधाय सभा के सांसर भाजपा के प्रत्यासी नीरस पर्धार जी यही ऐसे एक व्यक्ति है तो ऐसा सोबर्बेटिक मिल्ला मुस्किल है अब ये फर्जी वाला सबत पर पूछे नीरा से खर्जी जीतेना से पिछली बार जीते होंगे उससे दुदा से जीते हैं और एक बात बता देता हूँ असपक्स सब्दों में कि हिंदुस्तान के यह उत्तर परदेश में जो चुना हो रहा है तीन ज़गा हो रहा है जो परमुख सीखार है हाट सीखार बनारस में नरे नर मोदी लड़ रहा है भारत के पर्धानमंत्री और भलिया में जो है क्या नम ह हिंदुस्तान में युपी के यह एसी OUR सह हमारे पर पत्यासि है कि हिंदुस्तान के बाइलाज में लिखा है आप लोग रिपोर्टर हैं, आप लोग जानते होंगे, कि परधान मंतिरी का एक छोटा सा भी परिवार के अगर कोई बच्चा है, तो उसकी सुरक्षा इसकी भी करती है, या कमांडो करता है, लेकिन देरा सेखर ही एक कैसे ब्यक्ति है, कि कोई सुरक्षा नहीं लिए, और य सादगी से सरल सुभाव के बेखते हैं, कि आज भी आप लोग देखे होंगे, हवाई चपल पहंद करके चलने का काम करते हैं, जिसका नाम है निरसेखर जी, यहां कि जो राजदीत पर, जो महाल चल लहा है, निरसेखर जी का कोई जवाब नहीं, वास्तों में वो ब्यक्ति जो है, खती से पकड़ लेखते हैं, और कोई उन पर दाग नहीं है, लोग कहते हैं, कि क्या आपने किया है, यह बताए, चंसेखर जी भी सुभी त्याले, यह जो है, चंसेखर जी के नाम पर बनाए, उसमें साइसमत कौन था, यही थे, और बहुत साप गोई से निरसेखर जितिने भी पिकास के काम हुई है, कोई बिढाय का अगर पास करा दिया, धिना साद्षत के साद्थी से नहीं होगा, तो उन्हों ने चाहे जनेसा सेथ हो, चाहें चंसेखर जी 20 द याले हो, चाहे ब inhया के कोई विकास हो, मालने थे फ्लाब लगां के बुपे सिंगी, नौ सबसे बड़ी गाव सभा है यह काम कराते हैं को या करके दूसरा उसका सिरे ले ले तो कोई जनता जानती है इसलिए जो है और यह कारिकरम जो रानु चोबे रखे हैं मैं रानु चोबे को पधाई देता हो और यहां जीतने लोग आए हैं उनको धन्य बात देता हूं कि भाई रानु चोबे तो घुमा ले गए रानु चोबे बहुत उस्साही नवजवान लड़के हैं और यह खिलाने के बड़े सोखीन है अपने खरक्रम लगाया है